आज का हमारा टॉपिक है add Instamojo sales to new Zoho CRM leads. तो instamojo हमारा एक D2C take platform है और ज़ोहो हमारा एक CRM application है। अब हम चाहते हैं कि जब भी instamojo पे कोई नई सेल जनरेट हो तो zoho CRM में ऑटोमेटिकली एक लीड हो जाए क्रिएट। तो इस पूरे प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं pabbly Connect की मदद से instamojo और zoho CRM के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी instamojo और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी zoho CRM। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा ऑटोमेशन बना रहा हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरे instamojo का अकाउंट। instamojo एक D2C take platform है। अब हम चाहते हैं कि जब भी instamojo पे हम कोई सेल करें तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज़ करके ज़ोहो में एक लीड हो जाए क्रिएट। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं pabbly Connect की मदद से कि जैसे ही हमारे instamojo पे कोई प्रोडक्ट की सेल होती है तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज़ करके zoho CRM पे एक लीड हो जाए क्रिएट सेम डिटेल्स के साथ। तो इस प्रोसेस को करने के लिए हम चलेंगे न्यू टैब पे और देखिए आप देख सकते हैं ये है pabbly Connect का लैंडिंग पेज। pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो आज हम यूज़ करेंगे pabbly Connect instamojo और zoho CRM के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करने के लिए। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करें साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होंगी ये 5 मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस now पे और एक्सेस now पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। इसके बाद हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम दूंगा add Instamojo sales to new Zoho CRM as leads. Click करेंगे हम क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली दो ऐसे प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स हैं जिसमें हमारा पूरा ऑटोमेशन बेस्ड होता है। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happen, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है do this, मतलब ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी instamojo। instamojo हम ऐसे करेंगे सिलेक्ट, ट्रिगर इवेंट में हम सिलेक्ट करेंगे न्यू सेल। इसका मतलब instamojo पे जैसी कोई न्यू सेल होती है तो ऑटोमेटिकली जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो रन कर जाए और उसकी सारी डिटेल्स का यूज करके zoho CRM में क्रिएट कर दे क्रिएट। ट्रिगर इवेंट सिलेक्ट करते हैं, हमको यहाँ पे मिला एक वेबहुक URL। Webhook URL का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना। तो आज ये वेबहुक URL हमारी मदद करेगा instamojo और pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करने में। इसका मतलब instamojo की जो सारी डिटेल्स हैं वो pabbly Connect के पास कैप्चर होंगी इस वेबहुक URL की मदद से। तो ये वेबहुक URL हमको यहाँ से करना है कॉपी। इसके बाद देखिए हमारे सामने यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमें इस वेबहुक URL का यूज करना है। हमको जाना है हमारे instamojo के अकाउंट पे, क्लिक करना है प्रोडक्ट पे, फिर जाना है एडवांस सेटिंग में और वहाँ पे पेस्ट कर देना हमको ये वेबहुक URL। तो आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि इसका यूज हमको कैसे करना है। हमको जाना है हमारे instamojo के अकाउंट पर, आप देख सकते हैं प्रोडक्ट्स पे क्लिक करना है, जाना हमको ऑल प्रोडक्ट्स पे। तो मान लीजिए मुझे ये पर्टिकुलर कोर्स बाय करना है PHP for beginners, इसको मैं करूंगा ओपन।
ओपन करते ही देखिए हमारे सामने आएगा ये ऑप्शन। हमको जाना है एडवांस ऑप्शन पे और स्क्रॉल डाउन करना है नीचे। स्क्रॉल डाउन करते ही नीचे यहाँ पे देखिए वेबहुक यूआरएल का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा। यह पुराना वाला वेबहुक यूआरएल हमको यहाँ से हटाना है और जो pabbly Connect पे अभी हमको नया वेबहुक यूआरएल मिला था इसको यहाँ से करना है कॉपी और यहाँ पे कर देना लाके पेस्ट। इसको जैसे ही मैं यहाँ पे पेस्ट करूंगा तो ये जो वेबहुक यूआरएल है इसकी मदद से जैसे ही instamojo पे इस पर्टिकुलर कोर्स में जैसे ही ये कोर्स सेल होता है तो इसकी जो डिटेल्स है वो pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगी। क्लिक करेंगे हम सेव पे तो देखिए यहाँ पे लिखा रहा है अपडेटेड सक्सेसफुली। अब चलते हैं pabbly Connect पे तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो हो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। इसका मतलब जैसे ही अब ये कोर्स कोई बाय करेगा तो ऑटोमेटिकली जो उसकी डिटेल्स है वो pabbly Connect के पास हो जाएंगी कैप्चर। तो चलते हैं instamojo के अकाउंट पे और बाय करते हैं ये कोर्स। तो उस पर क्लिक करेंगे, फिर हमको जाना है व्यू ऑन स्टोर पे। व्यू ऑन स्टोर पे क्लिक करते ही हम ये कोर्स करेंगे बाय। तो क्लिक करेंगे बाय now पे और कुछ डबी डिटेल्स के साथ बाय करते हैं हम ये कोर्स। क्लिक करते हैं रिव्यू एंड पे पे, फिर क्लिक करना है हमको मेक पेमेंट पे और बाय करते हैं ये कोर्स। तो देखिए यहाँ पे लिखा रहा है thank you for your purchase, check your WhatsApp number to download the file. इसका मतलब जो कोर्स था PHP beginners वाला वो हमने सक्सेसफुली बाय कर लिया। ये हमारा ऑर्डर नंबर, ये हमारे ऑर्डर की डेट एंड टाइम और ये था हमारा अमाउंट। तो इसका मतलब जो भी डिटेल्स हमने यहाँ पे फिल करी थी वो सारी pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली कैप्चर हो गई होंगी उस वेबहुक यूआरएल की मदद से। तो चलते हैं pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको इंस्टेंटली API response receive हो चुका है। तो ये था हमारा पर्पस, ये था हमारा फोन नंबर, ये था हमारे बायर की ईमेल आईडी और ये था हमारा अमाउंट। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है, पर अभी भी हमको सारी डिटेल्स नहीं मिली है। मतलब जो हमारे कस्टमर का नाम था, ईमेल आईडी थी, जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम था, वो अभी सारी डिटेल्स हमको यहाँ पे कैप्चर नहीं हुई है। तो वापस हमको जाना है एक्शन एप्लीकेशन पे, फिर से चूज करनी है हमको यहाँ पे हमारी यही एप्लीकेशन instamojo और इस बार हम हमारी जो पेमेंट डिटेल्स है वो सारी करेंगे कैप्चर। एक्शन इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है गेट पेमेंट डिटेल्स, क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे, क्लिक करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन पे। फिर यहाँ पे हमको शो हो रहा है प्राइवेट API की एंड प्राइवेट ऑथराइजेशन टोकन। अब आप सोच रहे होंगे कि ये private API key and private authorization token हमको कहाँ से मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, हमको जाना है API and plugins पे। तो देखिए जैसे इस पर मैं क्लिक करूंगा तो ये हमारी प्राइवेट API की, ये की हम यहाँ से करेंगे कॉपी, जाएंगे pabbly Connect पे और इसको कर देंगे हम यहाँ पे पेस्ट। फिर आती है हमारी प्राइवेट ऑथराइजेशन टोकन, वापस जाएंगे हम उसी पे, फिर ये ऑथराइजेशन टोकन भी हम यहाँ से करेंगे कॉपी, जाएंगे pabbly Connect पे, इसको कर देंगे हम यहाँ पे पेस्ट, क्लिक करेंगे हम सेव पे। तो देखिए हमारा instamojo का अकाउंट वापस pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब गेट पेमेंट डिटेल्स के लिए हमको यहाँ पे मैप करनी है पेमेंट आईडी। अब पेमेंट आईडी हमको कहाँ से मिलेगी, इस पर हम यूज करेंगे मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था उसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो instamojo जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी उस पर देखिए हमको ये पेमेंट आईडी मिली थी, यही पेमेंट आईडी हम यहाँ पे कर लेंगे यूज मैपिंग के थ्रू। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। ये जो ब्लैंक फील्ड है सिंपली हमको इस पर क्लिक करना है। instamojo जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, ट्रिगर एप्लीकेशन थी, वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए सारा रिस्पॉन्स आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। यहाँ पे हम सर्च करेंगे हमारी पेमेंट आईडी, तो ये थी हमारी पेमेंट आईडी। इस पे जैसे मैं क्लिक करूंगा तो देखिए डेटा यहाँ पे हो गया मैप। अब मैपिंग जरूरी इसलिए होती है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो ये जो डेटा यहाँ पे हमने मैप किया था ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। अगर हम यहाँ पे इसको मैनुअली टाइप करते हैं तो ये डेटा हमेशा रहता है स्टैटिक। अब क्लिक करते हैं हम save and send test request पे, तो देखिए जो हमारी पेमेंट की सारी डिटेल्स थी वो हमको यहाँ पे शो हो रही है। सक्सेस दिखा रहा हमको 1, ये था हमारा अमाउंट, ये हमारा था यूजर का नाम जिसने परचेज किया था ये कोर्स, और ये थी हमारी email ID and phone number. तो ये सारी डिटेल्स हमको यहाँ पे मिल चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे pabbly का एक फीचर जिसको कहते हैं हम फिल्टर, क्योंकि जो instamojo पे जो पेमेंट सक्सेसफुल नहीं भी होती है तो भी उसका यहाँ पे शो होता है डेटा, इसलिए यहाँ पे हमको लगाना पड़ेगा फिल्टर। इसका मतलब जो बायर सक्सेसफुली प्रोडक्ट परचेस करता है, जिसकी पेमेंट सक्सेसफुल होती है, हम तभी चाहते हैं कि हमारा वर्कफ्लो रन करे और zoho CRM में एक लीड हो क्रिएट। जिनकी पेमेंट अनसक्सेसफुल हुई है हम नहीं चाहते कि उनकी डिटेल्स का यूज करके zoho CRM में एक लीड हो क्रिएट, इसलिए हम यहाँ पे यूज करेंगे pabbly का एक फीचर जिसको हम कहते हैं फिल्टर। चूज करेंगे यहाँ पे एप्लीकेशन फिल्टर, और देखिए यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं आप लेबल। तो सिलेक्ट लेबल में हम सिलेक्ट करेंगे instamojo पे जो हमको सेकंड स्टेप में मिला था गेट पेमेंट डिटेल्स, यहाँ से हम यूज करेंगे सक्सेस, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी हमारी पेमेंट सक्सेसफुल होती है, मतलब सक्सेस के आगे अगर 1 लिखा हुआ है, जब भी पेमेंट सक्सेसफुल होती है इक्वल टू हम वैल्यू में देना चाहते हैं 1, तभी हमारा वर्कफ्लो रन करे। अगर पेमेंट अनसक्सेसफुल होती है, इसका मतलब यहाँ पे 0 लिखा होता है, तो हम नहीं चाहते कि जो हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो रन करे और zoho CRM में एक लीड हो क्रिएट। अब सिंपली हम क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो अब देखिए यहाँ पे लिखा रहा है कंडीशन is true, क्योंकि अभी हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हुई है इसलिए यहाँ पे लिखा आ रहा है कंडीशन is true. अब फिर से हमको यूज करना है pabbly का एक फीचर जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटर, क्योंकि zoho CRM में जैसे ही हम मैपिंग करेंगे या कोई फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिल करेंगे तो उस पर जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम होता है वो डिफरेंट फॉर्मेट पे होता है, मतलब फर्स्ट नेम अलग होता है एंड लास्ट नेम अलग होता है। डेमो यूज जो है वो सेपरेट नहीं है, इसलिए इसको हम करेंगे सेपरेट pabbly के एक और फीचर से जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट फॉर्मेटर। तो यहाँ से हम यूज करेंगे टेक्स्ट फॉर्मेटर का। एक्शन इवेंट पर हमको सेलेक्ट करना है स्प्लिट टेक्स्ट, क्योंकि हमको टेक्स्ट करना है स्प्लिट दो पार्ट्स में। क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे और टेक्स्ट टू स्प्लिट यहाँ से हम कर देंगे मैप। तो टेक्स्ट टू स्प्लिट क्या था हमारा, वापस जाएंगे हम instamojo सेकंड स्टेप पे, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो ये था हमारा नेम जिसको हमको करना है स्प्लिट, और सेपरेटर पे हमको देना है स्पेस। तो देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है स्पेस, इसको हम यहाँ से करेंगे कॉपी और इसको कर देंगे हम यहाँ पे पेस्ट। और सेगमेंट इंडेक्स में हम सिलेक्ट करेंगे ऑल, क्योंकि हमको पूरा जो टेक्स्ट है इसको करना है स्प्लिट। क्लिक करूंगा मैं save and send test request पे, तो देखिए जो हमारा नेम है वो भी यहाँ पे स्प्लिट हो चुका है, डेमो अलग हो चुका है एंड यूज अलग हो चुका है। अब आती है हमारी लास्ट स्टेप। इसका मतलब अब ये जो सारा डेटा हमको मिला है इसका यूज करके हम zoho CRM में लीड करना चाहते हैं क्रिएट। तो वापस प्लस बटन पे हम क्लिक करेंगे और इस बार एक्शन एप्लीकेशन में हम सिलेक्ट करेंगे zoho CRM। यहाँ से मैंने सिलेक्ट कर लिया हमारी एक्शन एप्लीकेशन। एक्शन इवेंट में हमको सिलेक्ट करना है क्रिएट लीड, क्योंकि हम चाहते हैं कि इन सारी डिटेल्स का यूज करके zoho CRM में एक लीड हो जाए क्रिएट। क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे और अब zoho CRM के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे pabbly Connect से। जाना हमको एड टू कनेक्शन पे, कनेक्ट विद zoho CRM। इसके बाद ये हमसे मांगेगा डोमेन नेम। तो देखिए डोमेन नेम हमको कहाँ से मिलेगा, चलते हैं हमारे zoho के अकाउंट पे। तो देखिए ये जो आपको पूरा URL दिख रहा है इसमें से जो डोमेन नेम है वो है zoho.com। तो ये है हमारा डोमेन नेम zoho.com। चलेंगे pabbly Connect पे तो zoho.com हम से करेंगे कॉपी, इसको कर देंगे पेस्ट। तो ये है हमारा डोमेन नेम। क्लिक करेंगे हम सेव पे। इसके बाद हमको देनी है pabbly Connect को एक्सेस।
zoho CRM से कनेक्ट करने के लिए क्लिक करेंगे हम एक्सेप्ट पे। तो देखिए यहाँ पे हमारा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो चुका है। जो हमारा zoho CRM का अकाउंट है वो भी pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद हमारे सामने ऑप्शन आता है company, first name, last name, email, phone. तो यहाँ पे हम फिल करेंगे जो हमारी मैंडेटरी डिटेल्स है सिर्फ वही। कंपनी नेम मैंडेटरी नहीं है क्योंकि हमने कोई ऐसी फील्ड क्रिएट नहीं करी थी, तो कंपनी नेम हम छोड़ेंगे ब्लैंक। ओनर आईडी यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम ने फेच कर ली है। फिर आता हमारा first name and last name. तो जैसे कि आपने प्रीवियस स्टेप में देखा होगा, मैंने first name and last name को सेपरेट किया था टेक्स्ट फॉर्मेटर की मदद से। तो यहाँ पे हम मैप कर देंगे हमारा फर्स्ट नेम। तो फर्स्ट नेम वापस जाएंगे हम टेक्स्ट फॉर्मेटर पे, ये था हमारा फर्स्ट नेम। फिर आता हमारा लास्ट नेम, तो वापस जाएंगे हम हमारी लास्ट स्टेप फोर्थ स्टेप पे जो कि थी टेक्स्ट फॉर्मेटर, और यहाँ से हम मैप कर देंगे हमारा लास्ट नेम। फिर आता हमारा ईमेल आईडी। ईमेल आईडी हमको मिली थी हमारी सेकंड स्टेप में, तो यहाँ से मैप कर देंगे हमारी मेल आईडी। ये थी हमारी मेल आईडी बायर की, ये यहाँ से मैंने कर दी मैप। फिर आता हमारा फोन नंबर, तो फोन नंबर भी हमको मिला था सेकंड स्टेप पे, वो भी हम यहाँ से कर देंगे मैप। फिर आता हमारा मोबाइल नंबर, वेबसाइट, अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं उसका मैप। ये सारी फील्ड्स मैंडेटरी नहीं है, इसको हम छोड़ेंगे ब्लैंक। फिर आता हमारे सामने एनुअल रेवेन्यू, तो ये एक मैंडेटरी फील्ड है, यहाँ पे लिखा है रिक्वायर्ड। तो एनुअल रेवेन्यू के एज सच कोई ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं थी हमारे वर्कफ्लो में, तो इस पर हम कर देंगे 0, क्योंकि ये रिक्वायर्ड फील्ड थी इसलिए यहाँ पे मैंने फिल किया 0। इसके बाद की जो सारी फील्ड्स हैं ये मैंडेटरी नहीं है। अगर आप इसको फिल करना चाहते हैं like address, country, zip code and description, तो आप इसको फिल कर सकते हैं। अब सिंपली मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो देखिए zoho CRM में ऑटोमेटिकली लीड क्रिएट हो जाएगी। तो बाकी का जो डेटा है वो मैंने यहाँ पे कर दिया map, like mail ID, phone number, first name, last name. अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इतनी सारी यहाँ पे 5 स्टेप का ये पूरा वर्कफ्लो बनाया है, पर मैंने यहाँ पे मैपिंग का यूज़ ही क्यों किया है। मैपिंग का यूज़ मैंने पहले भी आपको बताया इसलिए किया है क्योंकि जब भी वर्कफ्लो रन करेगा तो ये जो डेटा हमने मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसलिए मैपिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे इन सबको मैन्युअली टाइप करते तो ये डेटा हमेशा रहता है स्टैटिक, इसलिए मैपिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब सिंपली हम क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो देखिए ऑटोमेटिकली zoho CRM में एक लीड हो जाएगी क्रिएट। तो देखिए यहाँ पे हमको API response receive हो चुका है, यहाँ पे दिखा रहा है सक्सेस, इसका मतलब zoho CRM में ऑटोमेटिकली एक लीड क्रिएट हो चुकी होगी। तो चलते हैं zoho CRM के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं रिफ्रेश पे, तो देखिए यहाँ पे एक लीड क्रिएट हो चुकी है डेमो यूज के नाम से। ये था हमारा ईमेल, क्लिक करते हैं इस पे, तो देखिए ये थी हमारी मेल आईडी, ये था हमारा फोन नंबर। ऑटोमेटिकली एक लीड इस डेट को डेट के साथ यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है zoho CRM में। इसका मतलब pabbly Connect पे जो हमने ऑटोमेशन बनाया था वो वर्क कर रहा है। सिंपली 5 स्टेप में हमने ऑटोमेशन बनाया था, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी instamojo और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी zoho CRM। तो ये 5 स्टेप का यूज करके हमने पूरा ऑटोमेशन सेटअप किया है। पर मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा ऑटोमेशन है ये केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। इसका मतलब instamojo पर जैसे कोई सेल क्रिएट होती है तो इंस्टेंटली इसका यूज करके zoho CRM में एक लीड हो जाएगी क्रिएट। तो सबसे पहले हमने instamojo से जो न्यू सेल हुई थी उसका डेटा हमने फेच किया, फिर हमने instamojo से सारी पेमेंट डिटेल्स निकाली लाइक बायर का नाम, फिर हमने फिल्टर का यूज किया। फिल्टर एक pabbly का फीचर है जिसकी मदद से हम चाहते थे कि जो पेमेंट सक्सेसफुल हो रही है सिर्फ वही payment Zoho CRM as a lead हो क्रिएट, इसलिए हमने यूज किया था फिल्टर का। फिर हमने टेक्स्ट फॉर्मेटर की मदद से जो हमारा नेम था बायर का उसको किया स्प्लिट, और एक्शन स्टेप जो हमारी लास्ट डेस्टिनेशन थी लाइक zoho CRM उसमें कर दी एक लीड क्रिएट।
तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support@pabbly.com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum.pabbly.com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.